दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल टॉपर स्टिक पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि जो अभी खत्म हुआ है 20 तारीख को First shift का एग्जाम Railway Group D का, उसका क्वेश्चन पेपर आ गया है। तो मैं आप सभी के सामने क्वेश्चन पेपर के लेकर के आया हूँ। इसमें जी ए, जी के करंट अफेयर्स और साथ में मैथमेटिक्स के सवाल है, तो आप लोग देख लेना, आप लोग को हेल्प करेगा अगली शिफ्ट में या अगले डेप्ट के एग्जाम में। तो चलो देख लेते हैं देर न करते हुए क्वेश्चन। तो देखो एक क्वेश्चन पूछा गया है सी जी आई पे, दो क्वेश्चन पूछा गया है, वो दोनों मैं बताऊँगा आपको। सी जी आई का कोलकाता का पूछा गया है, तो वो अभी कौन है, तो वो अभी है जे भट्टाचार्य, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद देखो एक फिल्म है बाहुबली, उससे क्वेश्चन आ रहा है लगातार। बाहुबली फिल्म का कल भी एक क्वेश्चन था कि सबसे महंगी फिल्म कौन है, तो बाहुबली। तो इस तरह से बाहुबली में देवसेना का किरदार किसने निभाया है, ये क्वेश्चन आया है आज। तो अभिनेत्री है अनुष्का शेट्टी, उन्होंने निभाया है। अब देखो एक सवाल आ रहा है उत्तराखंड का, यानी यूके का अब ब्रांड एम्बेसडर कौन, तो ये जो सही आंसर हो जाएगा विराट कोहली है उसके ब्रांड एम्बेसडर। उसके बाद देखो सीजीआई, मैंने कहा ना दो क्वेश्चन आया है सीजीआई पे, जो चीफ जस्टिस है हाई कोर्ट के, उसके ऊपर सवाल है, तो दिलीप बाबा साहब भोसले, ये इलाहाबाद के चीफ जस्टिस है। उसके बाद देख लेते हैं हम राशिद खान जो है, अभी पता है आपको अफगा-, अफगानिस्तान के ये स्पिनर हैं, तो इसके ऊपर सवाल है कि वो किस टीम से खेलते हैं आईपीएल में, तो ये खेलते हैं सनराइजर हैदराबाद की तरफ से। उसके बाद हिमा दास का पूछा है कि हिमा दास ने कौन सा मेडल जीता है, तो देखो इसने सिल्वर मेडल भी जीता है अभी फिलहाल जो एशियन गेम हुआ है उसमें, और अभी कुछ दिन पहले 400 मीटर की दौड़ में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो ये आपके सवाल के ऊपर डिपेंड करता है कि सवाल किस तरह का था, उस हिसाब से ऑप्शन में आपको लगाना था। उसके बाद दुती चंद के ऊपर सवाल आया है, ये भी इस तरह का है, इसने अभी एशियन गेम में सिल्वर मेडल जीता है, दो सिल्वर मेडल, ठीक है। तो अब वो किसने एक 100 मीटर में जीता, एक 200 मीटर में, तो आपका सवाल किस तरह का था उसके हिसाब से आप आंसर कर देना वहाँ पे। उसके बाद देखो परमाणु फिल्म आई थी अभी जॉन अब्राहम की, उसके ऊपर एक सवाल आया है कि मूवी के डायरेक्टर कौन है, तो वो सही आंसर हो जाएगा इसका अभिषेक शर्मा जो है वो डायरेक्टर है इसके। उसके बाद देखो सच-, सचिन के वो जो है सचिन तेंदुलकर, उनके ऊपर सवाल है कि उसकी सौवीं सेंचुरी किसके खिलाफ, यानी कौन देश के खिलाफ उन्होंने मारी, तो सही आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, ठीक है। अब देखो नीति आयोग का बार बार पूछ रहा है, रिपीटेड सवाल कर रहा है, और ये जो आपको याद ही कर लेना है कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो ये हमेशा जो प्रधानमंत्री है वही होते हैं अध्यक्ष, ठीक है, ये आपको याद कर लेना है। अब देखो सवाल एक और आ रहा है मलेरिया के ऊपर कि मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 25 अप्रैल को मनाया जाता है। उसके बाद देखो गवर्नर के ऊपर दो सवाल आ रहा है, एक यूपी का गवर्नर, एक त्रिपुरा का गवर्नर। तो यूपी का गवर्नर आपको पता है राम नाईक है और त्रिपुरा की गवर्नर है कप्तान सिंह सोलंकी। तो इस तरह से ये सवाल है। एक देखो काला मूवी के ऊपर एक सवाल आया है, रजनीकांत की मूवी थी, तो अगर इसके सवाल के ऊपर डिपेंड करता है, अगर ये एक्टर का होगा तो रजनीकांत खुद हो जाएंगे और डायरेक्टर का भी होगा तो रजनीकांत खुद हो जाएंगे। तो वो सवाल पूरा क्लियर नहीं है, लेकिन उसके ऊपर एक आया सवाल। उसके बाद देखो पैडमैन एक मूवी आई थी अक्षय कुमार की, वो किसके ऊपर बेस्ड है, तो वो आया था, आपको पता है कि सैनिटरी नैपकिन होता है, उसके ऊपर बेस्ड ये फिल्म आई थी, अच्छी फिल्म थी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं, एक देखो यहाँ पे पूछा गया है कलाकृति मंत्री कौन है, ठीक है, तो ये रेखा शर्मा है। अभी अभी मिनिस्ट्री आपको मैंने पहले ही बताया था कि याद कर लेना। अब देखो एक और सवाल है ब्रांड एम्बेसडर के ऊपर कि गुजरात टूरिज्म ब्रांड एम्बेसडर मतलब कौन है, तो वहाँ का आपको पता है एकदम क्लियर कि अमिताभ बच्चन है। उसके बाद देखो हंगरी की कैपिटल पूछा है तो हंगरी का कैपिटल बुदापेस्ट है। तो इस तरह से ये सवाल हो गया आपके, ठीक है, जीके के जनरल के। अब देखो मैथ का मैं बात करूँ तो मैथ के जो सवाल आ रहे हैं वो देखो खासतौर से मेंसुरेशन के आ रहे हैं, वो आपको पढ़ना है, रोम्बस ट्राइंगल ये सब पढ़ लेना है आपको। उसके बाद देखो टाइम एंड स्पीड ट्रेन से दो क्वेश्चन आया आज, तो ये आपको देख लेना है। उसके बाद सी I S I से एक क्वेश्चन आया है, L C M S C F से दो क्वेश्चन आया है। उसके बाद पाइप एंड सिस्टर्न की बात करें तो उससे भी एक क्वेश्चन आया है, बॉडमास से दो क्वेश्चन आया है, एज से एक क्वेश्चन आया है, स्ट्रीम एंड बोट से एक क्वेश्चन आया है। स्ट्रीम एंड बोट का क्वेश्चन भी है मेरे पास, वो आप देख सकते हो। यहाँ पे इस क्वेश्चन था इस तरह से कि नाव जो है धारा के अनुकूल जो है कितना है, चार किलोमीटर, यानी डाउन स्ट्रीम चार किलोमीटर है और प्रतिकूल यानी अप स्ट्रीम जो है छः किलोमीटर पर आवर है। तो क्या करना है, हमें धारा की चाल निकालनी है। तो ये निकालना था आपको, निकाल के दिखा देना, कमेंट में कर देना वो आंसर जो निकालते हो आप। उसके बाद देखो एक सवाल था एज पे कि फादर और जो सन है उसके बीच में जो एज का डिफरेंस है वो तीस साल है, ठीक है। तो सात साल बाद क्या होता है, पिता की उम्र जो है ना पुत्र की उम्र की 2.5 गुना यानी ढाई गुना हो जाता है, तो पुत्र की उम्र बताओ। तो इस तरह से ये सवाल था। अगर आप दोनों मैथ का सवाल बना सकते हो तो बना के प्लीज़ आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में कर देना। तो ये कुछ सवाल थे जो आज पूछे गए हैं, मुझे लगा कि आप लोगों के साथ सबसे पहले शेयर करना चाहिए। तो प्लीज़ ऐसे ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसी वीडियो पाने के लिए लेटेस्ट अपडेट आप लोग को मिलती रहेगी और साथ में जुड़े रहो। और अगर आपने कोई सवाल नहीं दे, जैसे उन्नीस तारीख का, अठारह तारीख का या सत्रह तारीख का शिफ्ट का अगर आपने वीडियो नहीं देखा है मेरा, तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में चले जाना, वहाँ पर आपको सारी वीडियो मिल जाएगी, आप लोग देख लेना ताकि आपको आने वाली एग्जाम में जो है ना हेल्प आएगी। क्योंकि कैसी कई ऐसे सवाल हैं जो रिपीट हो रहे हैं और वहाँ पर मैंने सेपरेटली जी एस के, जी के के, करंट अफेयर्स के और साथ में मैथमेटिक्स के सवाल बनाए हैं, तो वहाँ पे आपको पूरा मिल जाएगा लेक्चर, ठीक है। तो उस तरह से देख लेना, आपको अगले एग्जाम में काम आएगा। और एक चीज़ और, अगर आपको चाहिए कि कुछ और जो मैथमेटिक्स के अगर सवाल अगर आप तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की और उसके सवाल आपको चाहिए तो आप लोग प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाना, एक चैनल का लिंक मिलेगा, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का।